सो जय श्री राम दोस्तों, आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं Chapter number four differential equation की बुक का, जिसका नाम है linear equations with constant coefficients. ठीक है, तो आज की वीडियो में सारा इसका बेसिक समझेंगे, तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, हमारी Differential Equation की बुक के जितने भी चैप्टर्स हैं ना, जैसे पहला Chapter रॉन्स्कियन हो गया, दूसरा एग्जैक्ट Differential Equation, तीसरा equations of first order and higher degree, और ये चौथा Chapter. तो जितने भी Chapter हमारे पास आगे आने वाले या पीछे गए, ये जितने भी चैप्टर्स हैं ना, ये हमारे पास आर्ट्स में डिवाइडेड है। आर्ट्स माने मेथड्स होते हैं। ठीक है, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमारी है Differential Equation की बुक। ठीक है, तो इसका ये हमारे पास चौथा Chapter linear equations with constant coefficients. तो यहाँ पे देखो आर्ट नंबर वन लिखा है, मतलब एक मेथड है, इसको पढ़ो, है ना, मेथड लिखा है। फिर आएगा आर्ट नंबर टू, फिर ये एक मेथड है, और फिर हमारे पास आर्ट नंबर थ्री, ये मेथड है। फिर इसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर आ गए यहाँ पे, इंपॉर्टेंट देखो। ठीक है, तो ये हमारे पास क्वेश्चन आंसर आ गए। तो इसके जो हमने आर्ट्स अभी पढ़ी, मतलब मेथड जो पढ़े, उसके क्वेश्चन आंसर आएंगे यहाँ पे। तो इसमें हमारे पास सत्रह एग्जाम्पल्स है। ठीक है, सत्रह एग्जाम्पल्स है। फिर उसके बाद क्या है हमारे पास आर्ट नंबर फोर, आर्ट नंबर फाइव मेथड्स, ठीक है ना, आर्ट नंबर सिक्स, आर्ट नंबर सेवन। फिर उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर है, जो हमने अभी मेथड्स पढ़े उसके बेस्ड क्वेश्चन आंसर है। फिर जैसे ही हमारे पास एग्जाम्पल ख़त्म हो जाएंगे, फिर अगली आर्ट शुरू हो जाएगी। ऐसे करके हमारा Chapter एक चलेगा। ठीक है, तो हमारा जो ये वाला Chapter है, इसमें हमारे पास सोलह आर्ट्स हैं, और सोलह आर्ट्स है, जैसे हमारे पास आर्ट नंबर वन टू थ्री है तो उसमें सत्रह एग्जाम्पल्स है। फिर हमारे पास फोर फाइव सिक्स सेवन है, उसमें सत्रह एग्जाम्पल्स है। आर्ट नंबर एट में चौदह है, आर्ट नंबर नाइन में उन्नीस है, आर्ट नंबर टेन में थर्टीन है, ग्यारह में दस, बारह में आठ, तेरह चौदह पंद्रह में सात और सोलह में तीन। तो इस तरह का हमारे पास ये Chapter चलेगा। जैसे हमारे पास आर्ट नंबर सिक्सटीन कंप्लीट हो जाएगी ना, फिर हमारे पास ये Chapter कंप्लीट हो जाएगा। तो जितने यहाँ पे एग्जाम्पल लिखे हैं ना, उतने हमने करने नहीं है। हमने क्या करना है, जो इंपॉर्टेंट होंगे, जो बहुत सारे बहुत बारी पेपर में आए होंगे और जो टफ होंगे, बस वही एग्जाम्पल्स हमने करने हैं। फिर हमारा पूरा Chapter कंप्लीट हो जाएगा। कईयों के पास होता है जो बुक नहीं होती, ठीक है, तो ऐसी कोई बात नहीं, बुक नहीं है तो कोई बात नहीं, सारा का सारा आपको यहाँ मिल जाएगा। जिसके पास बुक नहीं भी है उसको देखने की ज़रूरत भी नहीं है, और जिसके पास है उसको भी देखने की ज़रूरत नहीं है। तो ठीक है, ये हमारे पास आर्ट्स है। इसमें भी जो इम्पोर्टेंट्स है, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्ट है, वो है पहली एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और आठ नंबर ग्यारह, आठ नंबर सोलह। आठ नंबर सोलह बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और ये हमारे पास इंपॉर्टेंट है, मैंने ब्लू मार्क लगाया ना, इंपॉर्टेंट का है, और जिसमें स्टार लगाया वो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो उसको देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको देखना ज़रूर है, ठीक है ना। स्टार्ट करें Chapter को। ये था हमारा अबाउट Chapter, कैसे कैसे हम Chapter को कंप्लीट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
देखो लीनियर इक्वेशन क्या होती है, इसको समझने से पहले हम समझते हैं कि ऑर्डर और डिग्री क्या होता है। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो एक और बार समझ लो। यहाँ हमारे पास है ये थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव, मतलब y को तीन बारी x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया है, तो इसका ऑर्डर क्या है, ऑर्डर है थ्री, और इसकी जो डिग्री है, डिग्री है वन, इसकी होल की पावर बोलते हैं डिग्री को ना, तो इसकी होल की पावर में क्या है, वन है, और इसको डिफ्रेंशिएट कितनी बारी किया गया है वो हमारे पास क्या होता है, ऑर्डर होता है। तो ऑर्डर और डिग्री में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। ऑर्डर क्या होता है, डिग्री क्या होती है। Y को जितनी बारी x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया उतनी बारी को हम क्या कहते हैं, ऑर्डर। और जो इसकी होल की पावर में हमारे पास होती है, पावर टाइप है एक तरह से, उसको हम क्या बोलते हैं, डिग्री बोलते हैं, ठीक है। लीनियर इक्वेशन क्या होती है, ऐसी इक्वेशन जिस इक्वेशन की जितने भी डेरिवेटिव्स हैं उनकी हाईएस्ट डिग्री क्या हो, वन हो, तो उस इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं, लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। लीनियर का मतलब एक से होता है, तो जिसके हमारे पास हाईएस्ट डिग्री या फिर जितनी भी हमारे पास डेरिवेटिव है, जैसे यहाँ पे डेरिवेटिव है, ये डेरिवेटिव है, ये हमारे पास डेरिवेटिव है, सबकी जो डिग्री है वो क्या है, वन है। हाईएस्ट डिग्री क्या है यहाँ पे, वन है। तो इस तरह की इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं, लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। जैसे ये हमारे पास एग्जाम्पल है, ये इसका एग्जाम्पल है। वाई ट्रिपल डैश का क्या मतलब होता है, वाई को तीन बारी एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, तो इसको हम इस तरह से भी लिखते हैं, ट्रिपल डैश का मतलब होता है तीन बारी डिफ्रेंशिएशन, मतलब इस तरह से कुछ खोल के लिखोगे तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। तो इसकी जो डिग्री है, डिग्री क्या है, वन है, और ऑर्डर क्या है, थ्री है। उसी तरह से यहाँ पे इसकी डिग्री वन है, डिग्री वन है, डिग्री वन है। तो इस टाइप की इक्वेशन को हम बोलते हैं लीनियर इक्वेशंस। तो जो हमारे चैप्टर का नाम भी है linear equations with constant coefficients. तो कांस्टेंट का मतलब तुम्हें पता ही है, कोई ऐसी वैल्यू जो चेंज ना हो, जैसे कोई नंबर होता है, ठीक है, वो नंबर फिक्स्ड है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते हो। तो नंबर हो गया, ए बी सी को भी हम कांस्टेंट के रूप में लेते हैं। कॉफिशिएंट्स होते हैं जैसे एक्स के कॉफिशिएंट, वाई का कॉफिशिएंट, जैसे यहाँ पे वाई डबल डैश का कॉफिशिएंट क्या है, माइनस थ्री है, ठीक है, वाई डैश का कॉफिशिएंट क्या है, माइनस वन है। तो ये होते हैं कॉफिशिएंट्स। तो मतलब इस टाइप की इक्वेशन हमारे को देखने को मिलने वाली है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। नॉन लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होती है, ऐसी इक्वेशन जिसकी डिग्री क्या हो, एक से बड़ी हो, ठीक है, छोटी तो हो नहीं सकती, तो एक से बड़ी होगी। और लीनियर जिसकी डिग्री क्या हो, वन हो। आगे बढ़ते हैं, होमोजीनस और नॉन होमोजीनस डिफरेंशियल इक्वेशंस क्या होती है, ये इंपॉर्टेंट है, समझ समझना ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो होमोजीनस डिफरेंशियल इक्वेशन सिंपल है, जिस इक्वेशन के राइट हैंड साइड में इक्वल टू में ज़ीरो हो वो क्या है, होमोजीनस है। और जिस इक्वेशन के राइट हैंड साइड में ज़ीरो ना हो, कुछ और हो, जैसे यहाँ पे देखो टेन एक्सपोनेंशियल के पावर में थ्री एक्स, तो ज़ीरो नहीं ना, ये वैल्यू है। तो इस इक्वेशन को हम क्या बोलेंगे, नॉन होमोजीनस डिफरेंशियल इक्वेशन। कोई दिक्कत? होमोजीनस जिसके इक्वल टू में ज़ीरो, नॉन होमोजीनस जिसके इक्वल टू में ज़ीरो ना हो, कोई और वैल्यू हो। बाकी ये Number Sequence आपको बहुत इंपॉर्टेंट समझना, क्योंकि आगे रियल नंबर्स और कॉम्प्लेक्स नंबर्स के बारे में हमारे को क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे छोटे होते हैं हमारे पास नेचुरल नंबर्स, <clears throat> जो कि हमारे पास वन से स्टार्ट होते हैं। होल नंबर्स उससे बड़े होते हैं, होल नंबर्स जो कि एक, अ, ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं। उसके बाद इंटीजर जाते हैं, ने-, नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू जितनी नंबर लाइन पे।
उसके, उससे बड़े होते हैं हमारे पास rational number P by Q की फॉर्म में जिनको हम लिखते हैं, ठीक है। और रेशनल नंबर और इरेशनल नंबर दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। ये रेशनल है, ये इरेशनल की साइन होता है, तो क्यू से रेशनल को, क्यू डैश से इरेशनल को। और इससे बड़े होते हैं रियल नंबर, मतलब इन सब नंबर्स को जो एक सेट में आप रख दो तो वो हमारे पास वो क्या होगे, रियल नंबर्स हो गए, ठीक है। और इससे बड़ा होता है कॉम्प्लेक्स नंबर्स। कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं, जिसमें हमारे पास इमेजनरी वैल्यूज़ भी होती है, ठीक है। जैसे ये हो गया हमारे पास complex number A plus iota B, ये आपने पहले भी देखा होगा। तो इसमें हमारे पास ये वाला इमेजनरी पार्ट होता है, ये रियल पार्ट होता है। तो ऐसे नंबर जिसमें हम इमेजनरी वैल्यूज़ भी लेते हैं वो क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स होते हैं। तो इसमें रियल नंबर और कॉम्प्लेक्स नंबर में कंफ्यूज मत, कंफ्यूज मत होना कि रियल नंबर क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं, क्योंकि आगे ये काम आने वाले हैं, ठीक है। इसको मैं बाद में समझाता हूँ, उससे पहले एक और चीज़ है जिसको समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे आपको काम आने वाला है, Hit and trial method. देखो इस मेथड के अकॉर्डिंग क्या होता है ना, हमारे पास जो भी हमारे पास क्यूबिक इक्वेशन होती है उससे बड़ी इक्वेशन होती है, जैसे एक्स की पावर में फोर वाली, एक्स की पावर में फाइव वाली, या जो भी बड़ी बड़ी इक्वेशंस होती है, उसको जब हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करना होता है, क्वाड्रेटिक मतलब एक्स की पावर में टू वाली इक्वेशंस, तो बड़ी इक्वेशन को छोटी इक्वेशन मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करना है, तो उसका एक मेथड होता है Hit and trial method, ठीक है ना। तो इसको हम समझते हैं। देखो ये मैंने पहले लिख दिया है, आप इसको डायरेक्ट लिख सकते हो, मैं आपको दूसरी जगह समझाने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ हमारे पास क्वेश्चन है एक, इसको हम क्वेश्चन को लेके इसको सॉल्व करके देखते हैं। एक्स का क्यूब माइनस थ्री एक्स का square plus four is equals to zero, ये हमारे पास क्वेश्चन है। हमारा टारगेट क्या है, हमारा एम क्या है, इसको हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। क्वाड्रेटिक मतलब एक्स की पावर में टू वाली इक्वेशन, ठीक है। तो एक्स की पावर में टू वाली इक्वेशन में हम इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, सबसे पहले हमारे को क्या करना पड़ेगा, इसका एक रूट फाइंड आउट करना पड़ेगा जिसके थ्रू हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करेंगे। तो इसका एक रूट कैसे फाइंड आउट करना है, वही तो हमारे पास Hit and trial method है। Hit and trial method मतलब तुक्का मारना है, ठीक है। क्या करना है आपको, एक दो तीन या ज़्यादा से ज़्यादा चार, इसको इसमें पुट करके देख लेना है। और कैसा, plus one minus one plus two minus two plus two minus plus three minus three, मतलब पहले एक रख के देखो, नहीं आया तो माइनस एक रख के देखो, दो रख के देखो, नहीं आया तो माइनस दो रख के देखो, इस तरह से रख के देखना है। जब हम बात मान लो मैंने इसमें से एक रखा, इसमें एक रखा तो एक रख के क्या आएगा, एक का क्यूब एक माइनस यहाँ पे आ गया एक, यहाँ पे आ गया तीन और यहाँ पे आ गया चार इक्वल टू ज़ीरो। अब इसकी वैल्यू आएगी minus two plus four is equals to zero, तो two is not equal to zero. तो हमारे पास एक लेके सेटिस्फाई नहीं हुई इक्वेशन, है ना, ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो नहीं आया। तो हम क्या करेंगे, माइनस एक रख के देख लेते हैं। माइनस एक रख के देखेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस एक आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा, प्लस फोर आ जाएगा, इक्वल टू ज़ीरो है। तो ये क्या हो गया, minus four plus four equal to zero, और ये हो गया ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो। मतलब माइनस एक रख के हमारे पास इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है, तो मतलब माइनस वन क्या है, इसका एक रूट है कि नहीं है, तो माइनस वन इसका एक रूट हुआ। बस इसी को हमने लेके इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। तो एक इसका रूट है x equal to minus one.
क्या है, x is equals to minus one इसका एक रूट है, ठीक है। अब इसको लेके इसको हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कैसे कन्वर्ट करना है, यहाँ ध्यान से देखो। माइनस वन यहाँ लिखा, ऐसे लाइन खींची, एक लाइन यहाँ खींची इस तरह से, और यहाँ पे हमने क्या लिखना है, ये जो हमारे पास गिवन इक्वेशन है इसके जितने भी कॉफिशिएंट्स हैं उनको हमें लिखना है। ध्यान रहे हमारी ये जो इक्वेशन है वो इस तरह की है, एक्स का क्यूब और यहाँ पे एक्स का स्क्वायर, फिर एक्स के पावर में वन, एक्स की पावर में ज़ीरो, इस तरह से होती है इक्वेशन हमेशा। जो मिसिंग है उसकी जगह ज़ीरो लिखना है, उसका कॉफिशिएंट क्या है, ज़ीरो, तो वो लिखना है, ठीक है ना। ऐसा मत सोचना कि जितना यहाँ पे दिया है बस उतने ही कॉफिशिएंट लिखना है, नहीं, सारे लिखने हैं। जैसे एक्स का क्यूब का कॉफिशिएंट क्या है, वन है, एक्स का स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, माइनस थ्री है, उसके बाद क्या आता है, एक्स की पावर में वन, वो यहाँ पे मिसिंग है, उसका कॉफिशिएंट क्या था, ज़ीरो है, और यहाँ पे एक्स की पावर में ज़ीरो मतलब वन, उसका कॉफिशिएंट क्या है, फोर है। इस तरह से लिख लिया। और जो पहला वाला कोफिशिएंट इसको एज it is यहाँ पे उतार लो, क्या है, वन है, उतार लिया। अब देखो ये जो माइनस वन है और ये जो वन है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, जो भी आएगा उसको यहाँ रखना है, क्या आएगा, माइनस वन, माइनस वन रख लो। इन दोनों को क्या करना है, प्लस करना है, प्लस करो कितना जाएगा, तीन और एक चार, और साइन आएगा माइनस का। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, जो आएगा उसको यहाँ रखना है, क्या आ जाएगा, माइनस इंटू माइनस प्लस, तो यहाँ आ गया फोर, और इन दोनों को प्लस करना है, इन दोनों को यहाँ यहाँ जब जो भी आएगा उसको प्लस करना है, और यहाँ यहाँ वाले को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो इन दोनों को प्लस करना है, क्या आ जाएगा, फोर, इसको इसको मल्टीप्लाई करना है, क्या आ जाएगा, माइनस फोर, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ज़ीरो। हमारा मेथड ठीक है कि नहीं है ये पता कैसे लगता है, पता यहाँ पे ज़ीरो आना चाहिए। क्यों आना चाहिए यहाँ पे ज़ीरो, क्योंकि हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन में इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनी कहाँ, ये समझो बात को। यहाँ पे ये बनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारी, तो ये हमारे पास x के स्क्वायर का कॉफिशिएंट है, ये हमारे पास x का कॉफिशिएंट है, और ये हमारे पास x की पावर में ज़ीरो का कॉफिशिएंट है। तो इस तरह से हम इसको बोलते हैं। तो इसके आगे कुछ होना नहीं चाहिए, इसलिए यहाँ पे हमेशा ज़ीरो ही आना चाहिए। अगर यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है तो हमारा जो हिट एंड ट्रायल मेथड है वो हम अच्छे से लगा रहे हैं, ठीक है। हमने कॉफिशिएंट ठीक से लिखे, हमारा ये बिल्कुल सही मेथड चला हुआ है। तो हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पे देखो वन एक्स का स्क्वायर माइनस फोर एक्स और यहाँ पे हमारे पास प्लस फोर, ये हमारे पास क्या होगी, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन में इसको हमने कन्वर्ट कर दिया। और हमारे पास एक और इसका रूट आया था, एक और सॉल्यूशन आया था, वो क्या था, x की x is equal to minus one. इसको हम कैसे लिख सकते हैं, x plus one is equal to zero, है ना। तो ये जब परे जाएगा तब माइनस वन होगा। तो ये हमारे पास वैल्यू थी ज़ीरो, क्योंकि ये इक्वेशन ज़ीरो के बराबर है, ये भी ज़ीरो के बराबर है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं एक्स प्लस वन ब्रैकेट में मल्टीप्लाई में रख सकते हैं, भाई ये भी ज़ीरो के बराबर, ये भी ज़ीरो के बराबर। तो हमने एक इक्वेशन थी उसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिया। क्यों करा, क्योंकि हमारे को पता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बहुत ईजी होती है सॉल्व करने के लिए, है ना। जो हम इसको फैक्टर निकाल के हम इसको सॉल्व करते हैं तो वो हमारे पास बहुत ईजी हो जाती है सॉल्व करने के लिए। एक और बात है जो हमारे पास <clears throat> आगे आने वाले क्वेश्चंस में है कि एक जो हमारे पास इक्वेशन दी है ना, बात मान लो ये हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका हम सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं, ठीक है, इसके हम फैक्टर्स निकालना चाहते हैं, तो उसका एक फॉर्मूला होता है, हमने पहले भी पढ़ रखा है, minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a. तो जैसे यहाँ पे इस इस इक्वेशन में हमारे पास जब रूट्स फाइंड आउट करने हैं तो हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको फॉर्मूला याद रखना है, आगे बहुत काम आने वाला है। तो Hit and trial method मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे।